MOVIE की शुरुआत एक गेम से होती है, जहां दो लोग एक जगह पे खड़े होके वो गेम देख रहे होते हैं। एक का नाम जेड रहता है और दूसरे का नाम टॉम। दोनों बाप बेटे रहते हैं और वो वहां खड़े होकर अपने दूसरे बेटे की गेम देख रहे होते हैं, जहां मैट वो गेम हार जाता है और उसके बाद उसे बैठे दिखाया जाता है, जहां उसकी गर्लफ्रेंड एरिका उसे पिक करके ले जाती है। तभी बार का सीन दिखाया जाता है, जहां जेड भी रहता है कुछ लोगों से बात करते हुए। तभी एक लड़की जेड के पास आती है, उसका नाम टोनी रहता है। वो दोनों की फैमिली पहले साथ में कैंप करने जाते थे। वहाँ दो लोगों को और दिखाया जाता है जो मैट के दोस्त रहते हैं, उनका नाम रॉबर्ट और दूसरे का नाम डायल रहता है। तभी उस बार की और पूरी सिटी की लाइट चली जाती है, वो अपने अपने घर चले जाते हैं। जेड के डैड यानी टॉम उसे कह रहे होते हैं कि तुम आ रहे हो, पहले बोलना था। तब जेड कहता है कोई बात नहीं डैड, सोफे पर ठीक हूँ। तभी वहाँ मैट अपनी गर्लफ्रेंड एरिका के साथ आता है और उसे बाय कह के अपने डैड के पास जाता है और गेम के बारे में पूछता है। तभी टॉम कहता है तुमने ठीक कहला, मैं अभी ड्यूटी पे जा रहा हूँ, ब्लैकआउट के चलते नाइट शिफ्ट है। उसके बाद जब जेड मैट से बात करने की कोशिश करता है तो हमें देखने को मिलता है कि दोनों में नहीं बनती है, क्योंकि मैट अकेला रहता है और जेड एक मरीन है जिससे कि ड्यूटी के कारण वो घर से बाहर ही रहता है। उसके बाद सुबह होते ही जब बाहर बहुत सारे प्लेन की आवाज सुन के जब वो बाहर आते हैं तो देखते हैं कि किसी देश की मिलिट्री इन्वेड कर रही होती है अपने सोल्जर के साथ। तभी जेड अपने भाई मैट के साथ वहां से निकल जाता है अपने डैड को खोजने के लिए। जब टॉम उन्हें रास्ते में मिलता है तो उन्हें अपने पीछे आने के लिए कहता है, पर वैसे ही उनकी गाड़ी आगे जाकर टकरा जाती है। तो टॉम जेड को मैट का ध्यान रखने को कहता है और तभी जेड मैट को वहां से लेकर निकल जाता है, जहां मैट के कहने पे जेड उसके साथ एरिका के घर जाता है उसे बचाने के लिए। पर वहां उन्हें पता चलता है कि उसे उन लोगों ने पकड़ रखा और उसी बीच उनमें और कुछ नॉर्थ कोरियन army में हाथापाई होती है, जहां हमें उनका कैप्टन चो देखने को मिलता है। वो वहां से भाग लेते हैं और उसी दौरान मैट के कुछ और भी दोस्त उस गाड़ी पे कूद के बैठ जाते हैं, जिसमें एक मेयर का बेटा होता है। वो कैप्टन चो को रोकता है गोली चलाने से कि वो अभी बच्चे हैं। उसके बाद मैट के कुछ और साथी मिलते हैं जो उसके गाड़ी को फॉलो करते हैं और पहुंचते हैं एक जंगल के बीच में फार्म हाउस पे। तभी उस गाड़ी में से कुछ लोग निकलते हैं और एक का नाम पीट रहता है और दूसरे का नाम जूली और क्रेग रहता है। जेड के कहने पे सब जरूरत का सामान सब वहाँ इकट्ठा करने में लग जाते हैं, जहाँ उनमें से कुछ को कुछ गोली भी मिलती है। उसके बाद वो टीवी पे देखकर समझ जाते हैं कि उनके देश में नॉर्थ कोरिया ने इन्वेड किया है और सब वहाँ रहने का डिसाइड करते हैं। पर वैसे ही एक गाड़ी की आवाज सुनाई देती है तो जेड सबको अंदर लाइट ऑफ करके रहने के लिए बोलता है और वो एक गन लेके उस गाड़ी को देखने जा ही रहा होता है। तभी मैट उसके साथ आने की जिद करता है, वैसे ही जेड उसे मना कर देता है और एक झाड़ के पीछे छुपा रहता है गन लेके। और वैसे ही वो गाड़ी जब उसे दिखती है तभी एक गोली जस्ट उसके पीछे से चलती है। तभी वो उन्हें मना करते हुए दौड़ता है और मैट से पता चलता है कि उसने गोली नहीं चलाई, वो पीट था। और जब जेड पीट से वो गोली मांगता है तो वो मना करता है, तभी उससे वो गोली जबरदस्ती छीन लेता है। तभी गाड़ी में से डैनी नाम का आदमी निकलता है जो मैट का दोस्त रहता है और टोनी भी वहीं रहती है। मैट उससे एरिका के बारे में पूछता है तो उसे पता चलता है कि वो उन लोगों के कैद में है। तभी अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, वो सब सो रहे होते हैं। तभी जेड उन्हें उठाता है और सबको पता चलता है कि पीट वहां से भाग गया है सारे राशन लेके। उसके बाद जेड सबको कहता है जंगल की ओर चलने के लिए, पीट कभी भी उन्हें लेके यहाँ आ सकता है। उसके बाद जेड और मैट को जंगल में बात करते हुए दिखाया जाता है। तभी डैनी आके कहता है उन लोगों ने ढूंढ लिया है हमें, और वो जाके वहाँ थोड़े ही दूर से छुप कर देख रहे होते हैं जहाँ कैप्टन चो टॉम और डायल के डैड के साथ वहीं खड़ा रहता है। वहाँ उसे वो सब नहीं मिलने पे पीट से पूछता है। उसके बाद वो टॉम और मेयर को आगे कर देता है अपने बच्चों को बुलाने के लिए, जहां मेयर उन्हें बुलाता है पर वो सिर्फ सुन रहे होते हैं। तभी टॉम उन्हें बोलता है कि वो जहां है वहीं रहे और उनसे ये प्रॉमिस करने को कहता है कि आज नहीं तो कल इन्हें यहाँ से निकाल फेंकेंगे। तभी कैप्टन चो टॉम को गोली मार देता है, जहां मैट को जेड पकड़ लेता है कि वो वहां जाए नहीं और उसके बाद वो सब वहां से चले जाते हैं। तभी जेड उन्हें लड़ने के लिए इनकरेज करता है और वो सब ये डिसाइड करते हैं वो फाइट करेंगे। उसके बाद उन्हें ट्रेनिंग करते हुए दिखाया जाता है और ट्रेनिंग के साथ साथ वो army की इंटेल भी जुटा रहे होते हैं। उन्हें एक फायदा ये भी रहता है कि वो उन लोगों में घुल के रोड पे आराम से चल सकते थे। उसके बाद उन्हें ट्रेनिंग खत्म होने पे जेड कहता है हमें छह वेपन्स की जरूरत है। उसके बाद टोनी को प्रिटेंड करते हुए दिखाया जाता है कि उसके पास कुछ है जिससे कि कुछ सोल्जर उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागते हैं और वैसे ही जेड सहित सारे बाहर निकलकर उन्हें मार देते हैं और उनके सारे वेपन्स ले लेते हैं। पर रॉबर्ट वहां गोली चलाने से हिचकिचा रहा होता है। तभी मैट और जेड मिलकर उसे ट्रेनिंग देते हैं गन चलाने की। उसके बाद जेड को उन्हें आगे के बारे में बताता है कि अब हमें उन्हें बताना है कि कोई उन्हें रोक सकता है जिसे लोग जाने हमें और हमारी इस मूवमेंट को ज्वाइन करें। उसके बाद रॉबर्ट को एक स्केट बोर्ड पे बॉम्ब लगा के उनके पोस्ट में जाते हुए दिखाया जाता है, जहां वो रॉबर्ट को रोकते हैं पर वो स्केट बोर्ड अंदर जाते ही वो ब्लास्ट करवा देते हैं। उसके बाद उन्हें अपना ग्रुप का नाम लिखते हुए दिखाया जाता है जो वुल्वरीन रहता है। ये नाम कैप्टन चोप को भी दिखता है जब वो अपने एक army बेस पे जा रहा होता है। वहां पहुंचने के बाद जब वो अंदर जा रहा होता है तभी कमांड सेंटर का कॉल आता है और वैसे ही वह ब्लास्ट होता है, वो उस कॉल के कारण बच जाता है। पर तब तक उसे वुल्वरीन गैंग के बारे में पता चल जाता है और ये सिलसिला चलते चला जाता है जिससे कि लोग अब उन्हें पहचान सके। उसके बाद उन्हें अपने सेफ प्लेस पे एक साथ बैठकर बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां वो सब सभी क्या-क्या मिस कर रहे होते हैं उस समय वो सब शेयर कर रहे होते हैं। पर जब मैट से पूछा जाता है तो वो एरिका को लेकर थोड़ा सेंटिमेंटल हो जाता है और वहां से चला जाता है। उसके बाद मैट को एक प्लेस पे दिखाया जाता है जहां नॉर्थ कोरियन army ने अपने प्रिजनर कैंप बनाए रखे होते हैं। वहां मैट को एरिका दिखती है और जब वो आधी रात को आ रहा होता है तो जेड उसे बाहर ही मिलता है, जिससे कि दोनों में बहस स्टार्ट हो जाती है। जहां जेड कहता है तुम अपने फायदे के लिए पूरे टीम को खतरे में डाल रहे हो। तभी मैट उसे अपना फोन देता है और चला जाता है ये कह के कि मैं ये काम करने गया था। उसके बाद जेड को अपनी टीम के साथ कल के लिए प्लान बनाते हुए दिखाया जाता है जो मैट ने पिक लिया था। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और सबको अपने प्लान के साथ वर्क करते हुए दिखाया जाता है, जहां नॉर्थ कोरिया के कुछ लोग भी बैठे रहते हैं जिसमें से डायल के डैड भी होते हैं। पर जेड को वहां एक रशियन स्पेशल फोर्स के कुछ आदमी भी दिखाई देते हैं तो वो उन्हें सावधान करता है। तभी मैट को एरिका दिखती है एक प्रिजनर वाले बस में जो जा रही होती है। तभी वो ब्लास्ट करवा देता है टाइम से पहले ही वो बम, और तभी अफरा तफरी मच जाती है जहां मैट एरिका को बचाने के लिए भागता है। वो उसे आजाद कर रहा ही होता है। तब तक ग्रेग को गोली लग जाती है जब वो उसकी हेल्प करने के लिए भाग रहा होता है और वो वहीं मर जाता है। जहां दूसरी ओर सारे टीम मिशन अबॉर्ट कर कुछ लोग वहां के लोगों में घुल मिल जाते हैं और दूसरे वहां से भाग निकलते हैं। दूसरी तरफ मैट एरिका को वहां से लेकर निकलता है पर कुछ सोल्जर उसके पीछे आते हैं, पर वो उन्हें चकमा देते हुए एक ड्रेस के शॉप पे पहुंचता है और वहां से वो दोनों ड्रेस बदल कर निकल जाते हैं। तभी जूली को जेड की स्टिचेस लगाते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद जब मैट एरिका को लेके वहां आता है जहां उसे पता चलता है ग्रेग उसकी हेल्प करते हुए मारा गया। वो ये सुनकर उदास होके वहां से चला जाता है। दूसरी ओर टोनी और दूसरे एरिका से मिल रहे होते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है जिस लेडी ने मैट की मदद की थी उसे कुछ सोल्जर पकड़कर लेके जा रहे होते हैं और उसे मारने वाले रहते हैं। तभी जेड अपनी टीम के साथ वहां गोली चलाने लगता है, पर जब वो सोल्जर उन पे भारी पड़ने लगते हैं तभी रॉबर्ट अपने हेवी मशीन गन से दूसरी तरफ से जाकर फायरिंग करता है और उन सबको मार गिराता है और वुल्वरिन्स का नाम लेते हुए सेलिब्रेट करता है और वहां वुल्वरिन्स का नाम गूंज उठता है। तभी एरिका को जेड से कहते हुए दिखाया जाता है, मैट कुछ दिन से यहाँ नहीं आया है। दूसरी ओर कैप्टन चो को उसके सीनियर ऑफिसर से उसे फटकार लगते हुए दिखाया जाता है। तभी कैप्टन चो कहता है, हमें उनका लोकेशन पता चल गया है, कल तक वो नहीं बचेंगे। उसके बाद जेड को मैट के पास आके उसे बात करते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद मैट अपने सेफ प्लेस पे आता है। तभी जेड टोनी बात कर रहे होते हैं अपने पुराने समय के बारे में। वैसे ही वहाँ बॉम्ब गिरना स्टार्ट हो जाता है। तभी वो दोनों वहां से भागते हैं अपने सेफ प्लेस की ओर और अंदर आके सबको वहीं रहने के लिए कहते हैं और ब्लास्ट खत्म होते ही वो वहां से निकल पड़ते हैं, क्योंकि पीछे से नॉर्थ कोरियन army वहां आती है अपने डॉगी के साथ उनको देखने के लिए। और जब कैप्टन चो को पता चलता है कि बस वहां दो ही मरे हैं, तब उन्हें कहता है जाके ढूंढो उन्हें। उसके बाद जंगल में उन्हें एक जगह पे दिखाया जाता है जहां कुछ मरीन्स उन्हें ढूंढते हुए आते हैं और उनसे हेल्प मांगते हैं। जहां जेट को पता चलता है कि जो मशीन यूज करता है अपने कमांड सेंटर से बात करने के लिए, उन्हें वो मशीन चाहिए। यही एक चीज है जिससे वो कम्युनिकेट कर सारे हेल्प पाते हैं अपने कमांड सेंटर से। तभी जेड और उसके साथी उस मशीन को उनसे लेने का सोचते हैं जिससे कि उनकी कम्युनिकेशन को ठप कर सके। उसके बाद उन्हें एक बिल्डिंग में घुसते हुए दिखाया जाता है जो पुलिस स्टेशन के नजदीक रहता है, क्योंकि नॉर्थ कोरियन army का जो करंट सेंटर बेस उसी पुलिस स्टेशन में रहता है, जहां वो उस बिल्डिंग में बॉम्ब और अदर ट्रैप सेट कर रहे होते हैं। उसके बाद वो मरीन्स के साथ उस पुलिस स्टेशन के टेरिस पे जंप करते हैं और एक वायर को फॉलो करते हैं जो उस डिवाइस तक उन्हें ले जाएगा, पर गलती से वो एक दूसरे रूम में चले जाते हैं जो पूरा ट्रांसपेरेंट होता है। ये पता चलते ही वो उस रूम की सारी लाइट ऑफ कर देते हैं। ये एक सोल्जर देखकर इग्नोर कर देता है। तभी वो मरीन सबको एक काम देता है और सब वहां से निकलते हैं। उसके बाद वो सोल्जर उस रूम में लाइट देख जब वहां जाने का फैसला करता है तो वैसे ही वो मैट को देख लेता है। जब मैट अपने साथियों को इन्फॉर्म कर रहा होता है, वो वायर चो के ऑफिस में जाती है। तभी मैट उसे पकड़ लेता है जब वो भाग रहा होता है। पर दूसरी ओर रॉबर्ट और डायल एक सर्वर रूम में रहते हैं। वैसे ही वहाँ कुछ सोल्जर आ जाते हैं और उनमें से एक लेडी सोल्जर चिल्लाने लगती है। तभी जो वो आवाज सुनकर वहाँ से बाहर निकलता है वो मशीन के साथ, और सब वो आवाज सुनकर एक्टिव हो जाते हैं। दूसरी ओर मैट उसे मार देता है। तभी एक दूसरा मरीन बाहर से फेक गन फायरिंग की साउंड निकालता है वायरलेस डिवाइस पे और कैप्टन चो को गुमराह करता है। तभी कैप्टन चो उससे पूछ रहा होता है कि वो कहाँ है, पर उसे कोई जवाब ना मिलने पर वो वो वायरलेस डिवाइस फेंक देता है। तभी रॉबर्ट और डायल भी आगे बढ़ रहे होते हैं। सब पे गोली चलाते हुए दूसरी ओर मैट जेड के साथ मिलकर चो के ऑफिस में पहुंचता है, पर कैप्टन चो वहां पे नहीं होता है और तभी उसे वो मशीन के साथ जाते हुए दिखता है तो जेड उन पे गोली चलाता है और वो मशीन वहीं गिर जाता है और इसी का फायदा उठाते हुए मैट वो मशीन ले लेता है। तभी जब डायल भाग रहा होता है वहां से काम होने के बाद तो वैसे ही वो रशियन सोल्जर उसे पकड़ कर कुछ उसके शरीर में डाल देते हैं, पर डायल वहां से भाग निकलता है। उसके बाद उनमें से एक मरीन को मरते हुए दिखाया जाता है, जहां दूसरी ओर जेड मैट के पास आके उसे वहां से ये मशीन लेके जाने के लिए कहता है और मैट वहां से चला जाता है वो मशीन लेके। तभी कैप्टन चो जेड को गोली मारकर घायल कर देता है और जब उसे मारने जा रहा होता है तभी जेड जहां पड़ा रहता है वो उसके डैड की टेबल रहती है और उसमें से एक लॉकर खोलकर गन निकाल लेता है और आते हुए चो को गोली मारकर गिरा देता है और उसके बाद उसे गोली मार देता है। दूसरी ओर मैट वो डिवाइस रॉबर्ट को देख के जेड की मदद करने के लिए आता है, पर जब तक जेड कैप्टन चो को मार चुका होता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होके पूरी टीम को एक जगह पे दिखाया जाता है जहां घायलों की फर्स्ट एड चल रही होती है और मैट एरिका से मिलता है और फिर जेड और मैट बात करते हैं और जब जेड मैट से बात करके टोनी की ओर बढ़ रहा होता ही है वैसे ही एक गोली आके उसे लग जाती है और वो वहीं मर जाता है। तभी डायल एक रिमोट प्रेस कर उस बिल्डिंग में किए सारे बॉम्ब ट्रैप को एक्टिव कर देता है, जिससे नॉर्थ कोरियन सोल्जर मरने लगते हैं। और जब तक मैट सबके लिए निकलने का रास्ता बनाता है और दीवार तोड़कर सबको वहां से निकाल लेता है। उसके बाद उन्हें एक गाड़ी से जाते हुए दिखाया जाता है, जहां काफी दूर निकलने पर मैट गाड़ी रोककर बाहर आता है और सोचने लगता है उन्हें हमारे लोकेशन कैसे पता चला। तभी रॉबर्ट डायल का वो घाव देखता है जो रशियन ने दिया था और ये देखने के बाद रॉबर्ट को पता चलता है कि उन लोगों ने डायल के बॉडी में एक लोकेशन डिवाइस इंजेक्ट किया होता है, इसी के कारण उन्हें उनका लोकेशन पता चला होता है। तभी ये सुनते ही टोनी इमोशनल हो जाती है और जेट की डेथ का गुनहगार डायल को कहती है। तभी डायल को जब ये पता चलता है कि इसे नहीं निकाला जा सकता है तो वो वहीं रुकने का फैसला करता है और सब उसे वहीं छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होके दिखाया जाता है जहां मरीन वो डिवाइस लेके जा रहा होता है और मैट वहीं रुक के इस लड़ाई को लड़ने का फैसला करता है। उसके बाद मैट और उसके साथी को नॉर्थ कोरियन army के कई ठिकानों पर अटैक करते हैं और लोगों को अपने ग्रुप में शामिल करते हैं इस लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए। इसी के साथ MOVIE का the end हो जाता है।